प्रक्रण चार रविशंकर महराज लेखक परिचाय बाल दोस्तो रविशंकर महराज ए पाठना लेखक धिरुभाई परिक छे तमनो जन्म 31 मी ओगस्ट 193 मा विरम गाम मा थयो हतो बाल दोस्तो लेखक श्री धिरुभाई परिके जुदी-जुदी शिक्षन संस्ताओ मा भाशा सहित्यना विद्वान अध्यापक तरीके पोतानी सेवाओ आपी छे कविता, विवेचन, अनुवाद, तेमज संपादन, एमना रस नाक्षेत्रो छे गुजरात ना प्रसिद्ध, इवाक कुमार, तेमज कविलोक जिवा प्रतिष्टित सामाय कोना, तेओ ए तंत्री तरीके नी कामगिरी पन संभाड़ी छे छप्पा संग्रह, अंग पचीशी, तेमज हाईकु संग्रह, आगी आपण, एमना नौंध पात्र प्रकाशनों छे लेखक श्री धिरुभाई परिखे, प्रस्तुत पाठ मा, रविशेंकर महरादना जीवनकार्यने, सुन्दर रिते वर्ण व्यों छे महराज अने वली सेवक, महराज एटले तो मोटो राजा, मोटो राजा तो सेवा करावे के सेवा करे हाँ, पण आ महराज तो राज विनाना महराज, नवाई लागे छेने, के राज विनाना ते वली महराज होई हाँ, आ नवाई पमाडे तेवी पन खरीवाज छे लोकोना रदाय पर जमनी सत्ता चाले एवाज छे आ महराज आ महराजाने तमें नथी ओलकता लो, तो हुँ M नू नाम कहू M नू नाम रविशंकर व्यास हजी ये ओलखान ना पड़ी रविशंकर व्यास नाम अजान्यू लागे छे अरे, एज M नू खरू नाम छे अने व्यास एज M नी साची अटक छे आतो M ना लोक हितना कार्यो थी M नी निस्वार्थ प्रवरुत्तियो थी लोको एज M ने महराज नू बिरुदा प्यो छे आम ए महराज तरीके प्रसिद्ध थया आ महराज एटलेज गुजरात ना मुक सेवक रविशंकर महराज लोको एजम ने रविशंकर दादापन कहता रविशंकर महराज नो जन्म समवत ओग्ण सो चालिस ना महा महिनानी वद चौदशना दिव से एटले के महा शिवरात्रिना रोज थयो हतो इस विशन अड़ार सो चौर्यासी ना फेब्रुआरी महिनानी पचीसमी तारीके खेडा जिल्लाना रढ़ुगा में जन्मेला रविशंकर ना पिता श्रीनु नाम शिवराम भाई औने मातू श्रीनु नाम नाथिबा हतो पिताजी पासे थी जीवन मा सारी टेवो केडववानू अने माता पासे थी खुब चावी चावी ने खावानी आरो ज्यनी चावी नु श्रिक्षण ए बालपण मा जबाम्या हता बालपण थीज एमनो स्वभाव साहसिक अने निडर हतो दीन दुखी प्रत्य नी लागणी वालू है यू पन एमने बालपण थीज मले हतो बालपण थीज ए घरना नाना मोटा कामों मा मदद करता हता खेतीनू प्रत्य कामे शिखी गया ने होश्ट थी ए काममा जोत्राई पन जता कोई पन काममा एमने शरम, संकोच अने नानप नहीं नानू के मोटू कोई पन काम तेमने मन महिमा वन्तू मोटा थाया पची पन एमने काम करवानी वृत्ती छोडी नहीं हा एमना कामनी दिशा बदलाई महात्मा घांधी ना परिचय मा आव्या पची एमने अनेक कामों उपाड़ी लिधा ए जे काम उपाड़े तेमा दिल दईने जोडाई जाए महात्मा घांधी ए तो कहेलू पन खरू बस महराज नी आज खुबी छे तेमने जे काम सौपो तेमा ए पोतानों आत्मा रेडी दे छे अने तेथी जे एमनों काम जड़के छे अने तेथी वधू सारी असर पड़े छे घांधी जी साथेना परिचय पची एमने भारतनी आजहादीनी लड़त्मा जंपलाव्यो यजमान वृत्तिनों धंदों छोड़यो विलायती कपड़ा छोड़या गाम घर बधु छोड़ी ए रास्ट्रना काम मा लागी गया चर्खो चलावी खादीना वस्त्रों पहरवा साधू खावू पीवू अने साधाय थी रहवू ए हवे एमनों जीवन मंत्र बनी गयो धीमे धीमे राज्किय प्रवरुत्ति ने स्थाने लोक प्रवरुत्तिये एमना जीवन मा प्रवेश कर्यो पचीतो एज प्रवरुत्ती मुख्य बनी गई। लोग सेवाना क्षेत्रे एमने प्रथम पगरण मांडेला इस्विसन ओग्णिस्व अग्यार मां वडोध्रामां तेओ श्रीफते सिह राव अनाथाश्रम मां बै त्रोन छोकराओने दाखल कराववा गया हता। अनाथाश्रम नावडाए रविशंकर ने फालो घ्राववा कहू। त्यारे तो एक आम एमने माटे साव नवु हतु। पड़ एमने आ काम माथे उपाडी लिधू। गहर गहर फरी ने एमने ए आश्रम माटे ठीक ठीक रकम एक ठीक करी। त्यार पची धिमे धिमे एमने आवाज कामो मा पोतानी जातने जोतर वाबांडी। एक वार पेटला थी थोड़े दूर आवेला जोगन गाम मा एमने जवानू थयू। एमने जोयू तो त्या नरी गंदकीज गंदकी। गाम मा ठैर ठैर गरिबाई डोक्या करे। आ महराज तो गामडे गामडे फरवाल आग्या। दिवसमा एक वार बपोरे कोई गाममा थी थोड़ा दाल चोखा मिलवी ने खिचडी रांधी खाए। अने पची एमनी यात्रा शरू थाए। पाणी पीवा माटे साथे दोरी अने लोटो राखे। गामनी भागोले प्रथ हम नाही दोईले, पची ए गाममा प्रवेशे। आ यात्रा मा बैत्रोण वकत दोरी खोवाई गई। आथी एमने दोरी साथे राखवानू मांडी वाल्यू। हवे एमने एवो नियम लिधो के बपोरे जम्या पची पाणी पीवू। पची 24 लाग सुधी पाणी पीवू नहीं, आम ओच्छा मा ओची जरुरियात वड़े एमने सेवा आरंभी दिधी। एकवार एमने संदेशो मल्यो के कणभा नामना गाममा कोई व्यपारी ना घीना बै डबा चोराया छे। पिला मानसना मन पर भारे असर थाई। बिजाज दिव से रातरे ए महराज पासे पहुँची गयो अने चोरी कबुली लिधी। पोते चोरे ला घीना बै डबा पाच्छा आपया अने फरी चोरी नहीं करवानी एने प्रतिग ना लिधी। आवोज बीजो प्रसंग बने जड़ा गाम्मा बन्यो हतो। ते गाम्मा चोरी थायाना समाचार जानी महराज त्यां पहुँची गया। एमने तो चोर चोरी कबुल न करे त्यां सुधी खोराक पाणी नहीं लेवानी जहरात करी दिधी। एक दिवस, बै दिवस, त्रोन दिवस, उपवास तो चाल्या। चोर आवे नहीं, गाम्मना लोको अकळाता हता। महराज बधाने शांत रहवानु कहता हता। महराजने उपवास नो आठमो दिवस थायो, आखरे चोर नो मन पिगड़यो, तैने पश्चा ताप थायो, तैने चोरी कबुल करिली धी। महराज ना उपवास छूट्या। आतो वाद थै नाना चोरोनी, पड़ महराज ने तो मानस पर एटलो बधो विश्वास के बाहरवटियाओने सुधारवानू पणे चूके नहीं। इस विशन ओग्णिसो बाविसमा एमने प्रथम वार बाहरवटियाओनों भेटो थे गयो। छी प्याल गाम थी तेओ रात्रे सरस्वणी गामें पाचा फरताहता। त्या रस्तामाज बहरवटिया भेटी गया। काचो पोचो मानस होई तो छातीना पाटिया बैसिज जाए। पड़ा तो महराज नरी निर्भैतानी मूर्ती। एमने तो बहरवटियाओने महात्मा घांधीनी वाद करी। आजादीनी लडत नी वाद करी। बहरवटियाओने घांधीजीनु काम उपाडी लई साचु बहरवटु खेडवा समझाव्य। पचीतो महराजे कोतरों मा भमी भमी अनेक बहरवटियाओने सुधारवानी प्रवरुत्ती करी। आथीज तो जवेरचंद मेघानी ए एमने मानसाईना दीवा कहा हता। आरिते एक तरफ तेओ व्यक्तिना जीवनने सुधारवानी प्रवरुत्ती करता तो बिजी तरफ प्रसंग पड़े लोकों पर आवी पड़ती कुद्रती आपत्तीना समये पन तेओ सेवा करवामा पा तो तूटी पड़े वर्साद कहे मारू काम जैम तेम करी ने रात पसार करी। वर्साद हजू पन वरस्तो जतो पोतानी जवाबदारी पर एमने गरनालों तोड़ी पड़ावे। गाम उगरी गयो। त्या थी वरस्ता वर्साद मां छाती समाना पाणी खुंदता खुंदत त्या वर्साद थी अनेक मकानों पड़ी गया हता। महराजे दोरडानी मदत्ती लोकोंने नजीकना उचानवाडा भाग पर पहुंचाड़या। वर्साद मां पलणता पलणता अने टाढ़े द्रुजता द्रुजता महराजे कोईना पड़ता घरने टेका गोठाव्या तो कोईने सलामत थले खसेडवाना काममा लागी गया। लोकों तो एमने भगवाननों आवतार मानता। तो वड़ी कॉलेरा जेवो चेपी रोग फाठी निकल्यों त्यारे पड महराज रोगियोंनी वहारे दसी जाए। इस विशन ओग्णिसु एक्तालिस निवाज छे। महर भीर परिस्तिती जोई तेवो अमदावाद आवया औने किटलाक स्वयम सिवकोंने साथे लई कॉलेराना रोगियोंनी सेवा करवा कलोल पहुँची गया। गामना लोकों अंदश्रद्धाने लिधे दवा खाना मा जाए नहीं। कॉलेराना विस्तार मा फरी फरी ने प्रक्टरोंनी व्यवस्था करवी। आब धाज कामों मां महराज जातने पन भूली ने एक रूप थाई जता। आवे वकते ये मृत्यों नी पन परवाग करता नहीं। दुश्काल पड़ियों छे एम साम्भलताज महराज त्या मददे पहुँची जाए। एक वार बनास गामडे गामडे फरी दिवस रात परिश्रम करी कुवाओ अने बोरिंग कराव्या। लोकोंने एटली बधी राहत थाई के त्यों महराज ने बोरिंग वाला महराज नामे ओलक वाला ग्या हता। अरे ये तो हजुट ठीक पन ज्यारे मानसो हैवान बनी अंदर वंदर लड कापा कापी थाई, हुल्लड थाई, त्यारे पड़ जानने जो खबे महराज त्या पहुची जाए। इस विसन ओग्णे सो एक तालीस अने ओग्णे सो छे तालीस मां अमदा वाद मां मोटा हुल्लडों फाठी निकलेला। महराज तो निर्भाय बनी सुमसाम शेरियों मां फरता अने लोकों ने समझावता। हिंदू के मुसल्मान बधाज महराज नी वाज शान्तिती सांभरता अने एमने आदर आपता। हुल्लड मां वृत्युपामेला लोकों ना शब नो अगनी संसकार पन महराज जातेज करता। आवा तो अनेक प्रसंगों महराज ना जीव प्रसंथाय छे। आमछताय महराज कदी पोताना कामों नो धंडेरों पीटियों न थी। जात जहरात थी तो ए सदाय दूरज भागे। मुंगा मुंगा सेवा करवी एज एमनो जीवन धर्म हतो। आथीच तो एमने सव मुख सेवक तरीके ओलखे छे। स्वामु वरस चाल तुहतू त्यारे महराज नो स्वर्ग वास्थायो।